सुप्रभात बच्चों, आज मैं आप लोग को पाठ तृतीय लंगलाकार पढ़ाने जा रही हूँ। इसके पहले मैंने लंगलाकार ही पढ़ाया था पार्ट सेकंड में, वो प्रथम पुरुष, लेकिन आज मैं आप लोग को मध्यम पुरुष पढ़ाने जा रही हूँ, लंगलाकार का मध्यम पुरुष। तुम मध्यम पुरुष लंगलाकार मतलब भूतकाल, पहले भी बताए थे हम लंगलाकार को हिंदी में हम लोग भूतकाल कहते हैं, यानी बीता हुआ काल जो हो चुका है। और मध्यम पुरुष, उस उस समय हम प्रथम पुरुष पर आए थे। प्रथम पुरुष किसको कहते हैं? जिसके बारे में कुछ बोला जाए उसको हम मध्यम प्रथम पुरुष बोलते हैं। आज मैं पढ़ाऊंगी मध्यम पुरुष। मध्यम पुरुष किसको कहते हैं? जिस व्यक्ति से हम बात करते हैं, कर रहे हैं, उसे हम मध्यम पुरुष कहते हैं। जैसे दो, कोई दो दोस्त मिलकर बात कर रहे हैं तो एक जो सुनता है वो हो जाएगा मध्यम पुरुष। मध्यम पुरुष में त्वम, यूयम और यूयम, ये मध्यम पुरुष का कर्ता है। प्रथम पुरुष का कर्ता स, त, ते, और मध्यम पुरुष का कर्ता त्वम, युवम और यूयम, ये मध्यम पुरुष का कर्ता होता है। मध्यम पुरुष के कर्ता का प्रयोग स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों में एक के दोनों के लिए किया जाता है। लेकिन मध्य प्रथम पुरुष में क्या होता है? अलग अलग होता है कर्ता। स होता है पुल्लिंग में तो स्त्रीलिंग में सा हो जाता है। उसी तरह फिर तो होता है पुल्लिंग में तो ते हो जाता है स्त्रीलिंग में। इस तरह से अलग अलग होता है। लेकिन मध्यम पुरुष में कर्ता जो है स्त्रीलिंग पुल्लिंग दोनों में एक ही प्रयोग किया जाता है। तो लंगलाकार मध्यम पुरुष का प्रत्यय इस प्रकार से लगाते हैं। तो लंगलाकार के पहले हम जब धातु बनाते हैं, धातु में जब प्रत्यय लगाते हैं तो धातु के पहले हम क्या बोले थे? अ उपसर्ग लगाया जाता है और बाद में फिर प्रत्यय लगाया जाता है। तो सब में आगे में हम लंगलाकार जब भी रहेगा तो उसके पहले हम उपसर्ग अ लगाएंगे और धातु के बाद मध्यम पुरुष में क्या लगाएंगे? एक वचन में अ, द्विवचन में अतम और बहुवचन में अत। प्रथम पुरुष में ताम लगाए थे तो में आ की मात्रा था, इसमें आ की मात्रा नहीं है, इसमें तो और म है और इसमें अत। तो ये हो गया मध्यम पुरुष का प्रत्यय। जैसे पट धातु है, पट में आगे हम अ लगाएंगे, उपसर्ग अपट हो गया, उसमें प्रत्यय मध्यम पुरुष का प्रत्यय अ लगा दिए विसर्ग, तो अपठा हो गया। उसी प्रकार आगे पट धातु के आगे उपसर्ग अ लगा, अपट हुआ, अपट हुआ, और मध्यम पुरुष का द्विवचन लगाएंगे तो तम हो गया, तो अपठतम, और बहुवचन में भी उसी तरह अपठत।
सब में आगे में उपसर्ग अ लगाओ और प्रत्यय अ तम त लगाते हैं। तो तुमने पढ़ा, तो ये तुमने, तुम जो है ये शब्द कर्ता, ये कौन सा है? मध्यम पुरुष है। कौन सा पुरुष है? मध्यम पुरुष। अभी हम बताएँ मध्यम पुरुष त्वम, युवाम, युवाम, यानी तुम, तुम दोनों, तुम सब होता है। तो तुम यहाँ है तो ये हम समझ गए कि ये मध्यम पुरुष का शब्द है। और इसमें पढ़ा यानी पढ़ चुका है, लंग लकार है, इसलिए तुमने का संस्कृत हो गया त्वम और पढ़ा का अपठा। क्यों हुआ? क्योंकि पट धातु है, आगे में उपसर्ग लगा दिए अ और एक वचन है, इसलिए इसमें अह लगाए तो अपठा हुआ, त्वम अपठा। द्विवचन में युवाम अपठतम यानी तुम दोनों पढ़ा, ये भी मध्यम पुरुष है। कैसे समझे? क्योंकि तुम दोनों है और यह वचन कितना है? द्विवचन है, दो व्यक्ति का बोध हो रहा है इसलिए द्विवचन है। और तुम दोनों का संस्कृत क्या होता है? युवम, मध्यम पुरुष है और द्विवचन में प्रत्यय क्या लगेगा? अतम, इसलिए अपठतम हुआ, युवाम अपठतम, तुम दोनों ने पढ़ा, तुम सबने पढ़ा। तुम सब का संस्कृत होता है यूयम और पढ़ने का पठ हुआ, ये लंग लकार मध्यम पुरुष बहुवचन है इसलिए अपठत हुआ। इसी तरह कुछ उदाहरण नीचे में दिया हुआ है आपके पुस्तक में। त्वम लेखम अलिखा, तुम लेख, लेख मतलब निबंध होता है, निबंध लिखा, लिखी, तुम निबंध लिख चुकी है, यानी युवाम लेखम अलिखतम, तुम दोनों, लेखम मतलब लेख, पत्र या लेटर, लेख, लेख होता है ऐसे, तो तुम दोनों निबंध लिख चुकी है। युवाम लेखम अलिखत, तुम सब निबंध लिख चुकी है। ये एक वचन हुआ, तुम एक वचन हुआ, युवम द्विवचन हुआ, यूयम बहुवचन हुआ। सबका कर्ता के साथ क्रिया भी सब में चेंज होते गया। इसमें हो गया अलिखा, इसमें हो गया अलिखतम, इसमें हो गया अलिखत। फिर त्वम चले अतर, त्रिधातु तैरना, तो ये लंग लकार में मध्यम पुरुष एक वचन में अतरा हो गया। तुम पानी में तैरे, तुम पानी में तैरे। युवाम जले अतरतम, तुम दोनों पानी में तैरे यानी तैर चुके हैं। यूयम जले अतर, तुम सब पानी में तैर चुके हो। त्वम निर्धनाय वस्त्राणि अयच्छ, यच्छ मतलब देना, तो इसमें तुम निर्धन मतलब गरीब के लिए, निर्धनाय इसमें चतुर्थी विभक्ति लगा है। तुम गरीब के लिए वस्त्र दिए।
या दे चुके हो। फिर है युवाम देवालय ईश्वरस्य वंदनाम अकुरुतम। तुम दोनों देवालय मतलब मंदिर में, इस देवालय मंदिर में ईश्वर से ईश्वर का वंदना प्रार्थना किए, अकुरुतम किए। युवाम समयस्य सदुपयोगम अकुरत। तुम सब समय का सही उपयोग करो, किए, अकुरत मतलब किए। तुम सब समय का सही सही उपयोग या सदुपयोग किए। त्वं प्रतियोगितायां गीतम अगाया। सब लंङ्लकार भूतकाल में है, यानी हो चुका है। तुम प्रतियोगिता में गाना गाए। तुम युवाम तुम दोनों कक्षायाम क्लास में तूष्णीम मतलब शांत, शांति से, अतिष्ठम तिष्ठ धातु यानी बैठा, तो तुम दोनों कक्षा में शांति से बैठे। यूयम परीक्षायाम सफला अभवत। तुम सब परीक्षा में सफलता सफल हुए, सफल हुए। तु त्वं पितामहेन सह अक्रीडा। तुम पितामह मतलब दादाजी, दादाजी के साथ खेले। तुम दादाजी के साथ खेले। युवाम परिवारेण सह चित्रा चित्रागारम् अगच्छतम। तुम दोनों परिवार के साथ चित्रागारम मतलब होता है cinema hall, cinema picture hall में गए, चित्र देखने या चलचित्र देखने गए। युवाम चित्रकला प्रतियोगिता अपश्यत। तुम सब चित्रकला प्रतियोगिता देखे। हया तव विद्यालये चित्रकला प्रतियोगिता आसीत्। कल, हया मतलब बीता हुआ कल, कल तुम्हारे, तव मतलब तुम्हारे, विद्यालय मतलब विद्यालय में, कल तुम्हारे विद्यालय में चित्रकला प्रतियोगिता था। आसीत् मतलब था। त्वम अपि प्रतिभागी असि परं त्वं प्रतियोगितायां विलम्बेन सम्मिलिता अभवत् यत् त्वं मार्गे एकं भिक्षुकम् अपश्यत्। तुम भी, त्वं मतलब तुम, अपि मतलब भी, प्रतिभागी मतलब पार्टिसिपेंट, थी, आसी मतलब थे, तुम भी प्रतियोगिता में भाग लिए, लिए थे। परम लेकिन, त्वं प्रतियोगितायां तो लेकिन तुम प्रतियोगिता में विलंबेन देर से, सम्मिलितम सम्मिलित अव हुए, लेकिन तुम प्रतियोगिता में देर से सम्मिलित हुए। यत जो क्योंकि, यत मतलब क्योंकि, त्वं तुम तुम्हारे, मार्गे मतलब रास्ता में, एकम एक भिक्षुकम अपश्यत एक भिक्षुक को देखा, देखा था। क्यों देर हो गया था? क्योंकि रास्ता में एक भिखारी को देखा था। भिक्षुका बुभुक्षिता आसीत्, बुभुक्षिता मतलब भूखा।
भिक्षुक यानी जो भिखारी था वो बहुत भूखा था। तस्य वस्त्राणि जीर्णानि आसन, जीर्णानि मतलब फटा पुराना, तो उसका कपड़ा फटा पुराना था। तदेव तत्र तव मित्रे सुरेश रमेशे च अगच्छत्। तभी, तदेव तभी, तत्र मतलब वहाँ, तुम्हारे, तव तुम्हारे मित्र सुरेश और रमेश आए। तभी तुम्हारे दो मित्र सुरेश और रमेश आए। रमेश त्वं च गृहम् अगच्छत् भोजनं वस्त्रं च अनयतम। रमेश और तुम उसके घर में जा गए और भोजन और वस्त्र लाए। इसीलिए देर हो गया ना प्रतियोगिता में। वो लोग रास्ता में भी भिखारी को देखा, फिर भिखारी का क्या था, बहुत भूखा था, उसके शरीर में वस्त्र नहीं था, फटा हुआ वस्त्र था, तो वो अपने दोस्त रमेश के साथ गया उसका घर और अपने घर से फिर भोजन और वस्त्र लाए। इसलिए उन लोग लेट हो गया, विलम्ब हो गया, वस्त्र घर से लाए। सुरेश तत्र अतिष्ठत, सुरेश वहाँ बैठा बैठा रहा। त्वाम भिक्षुकाय अन्नम वस्त्रम च अक्षयतम, तुम दोनों भिखारी के लिए अन्न और वस्त्र दिए। युवाम प्रसन्ना अभवत, तुम सब खुश हुए। युवाम शोभना बालकस्थ, तुम सब बहुत, शोभना मतलब बहुत अच्छा, बहुत अच्छा बालक थे, है, स्था है ना, है, तुम सब बहुत अच्छा बालक है। युष्मभ्य प्रधानाचार्य पुरस्कारम अयच्छत्, तुम सबको प्रधान अध्यापक पुरस्कार दिए। तो ये है लंग लकार, भूतकाल और मध्यम पुरुष। इसको लकार प्रत्यय, धातु के साथ प्रत्यय क्या क्या लगाते हैं वो याद करना है। और मध्यम पुरुष और एक वचन, द्विवचन, बहुवचन में अतमता ये लगाना है, आगे उपसर्ग अ लगाना है।